Hey guys, welcome back. So guys, इस वीडियो में हम लोग ये सीखने वाले हैं कि बूटस्ट्रैप जो कि मॉडल का था, जो हम लोग कर रहे हैं राइट now, जैसे कि ऐड हो गया है एंड यहाँ पे फेच होने वाला है, ठीक है। तो now guys, अभी व्यू दबाने पे क्या होगा, व्यू ऐसे ही मॉडल में दिखना चाहिए, राइट। तो ऐसे ही मॉडल में हम लोग व्यू करेंगे स्टूडेंट, ये स्टूडेंट डेटा ऐड है तो यहाँ पे student data view in a model ये डिटेल्स आना चाहिए, राइट। सो गाइस, इसके लिए हम लोग थोड़ा jquery से खेलना पड़ेगा। तो गाइस लेट्स शुरू करते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं अपने वीडियो पे, index dot blade I mean index dot P H P file पे हैं यहाँ पे। तो गाइस ये रहा हमारा कोड जो कि यहाँ तक हम लोग एग्जीक्यूट किए हैं। एंड now हम लोग चलते हैं इसको बनाने। तो गाइस जैसे कि अभी यहाँ पे हम लोग, हम्म, ये रहा हमारा व्यू बटन, तो इस पे फर्स्ट हम लोग असाइन करते हैं व्यू बटन को। So let's type view button करके हम लोग यहाँ पे बना दिए व्यू अंडरस्कोर बटन, जो कि क्लास में डिफाइंड है। ये इसको हैश लगा देते हैं। तो गाइस jquery से खेलने के लिए we will start with this. तो यहाँ पे हमारा मेक श्योर आपके पास ये लिंक कोड है, आपके पास नहीं है तो गूगल कर लीजिए jQuery CDN link करके, तो आपको मिल जाएगा। That's it. उसके बाद jquery start कर लेते हैं। तो पहले स्क्रिप्ट टैग कॉल करेंगे। तो यहाँ पे स्क्रिप्ट ओपन हो गया है एंड कुछ jQuery का फंक्शंस लगेंगे। तो शुरू करते हैं jq doc। अगर ये आपको एक्सटेंशन पता नहीं है तो आप यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए jQuery code snippet, इसको इंस्टॉल करना है आपको, देन आपको ऐसा ऑप्शंस मिलने शुरू हो जाएंगे। So ignore this and let's continue. तो गाइस यहाँ पे एंड अभी चलते हैं यहाँ पे jq क्लिक करने से क्या होगा, क्लिक फंक्शन। तो सी here guys, jq click पर हम लोग ये लगाएंगे कि व्यू बटन, जब ये व्यू बटन क्लिक हो रहा है तो इसका प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट फंक्शन मतलब रीलोड नहीं होगा। तो ये सिंपल सा स्टैटिक हमेशा ये रहता है ऐसे ही, ठीक है। तो इसको कोई कंफ्यूजन नहीं रखिएगा। ये प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट मतलब पेज को लोड नहीं होने देता है, दैट्स इट. सो गाइस अभी ये मैंने डॉट लगाया इसलिए क्योंकि यहाँ पे व्यू बटन जो कि क्लास में कॉल हुआ है। तो गाइस अभी जस्ट चेक करता हूँ मैं अलर्ट करके, अलर्ट।
हेलो। तो चलिए वापस कोड पे, आई मीन पेज पे रीलोड करते हैं। यहाँ पे हेलो करके आ गया है, right. So let's comment that. चलिए, तो हमारा आउटपुट मिल गया बराबर। तो गाइस हमें क्या चाहिए, अगर ये मैं क्लिक करूँ तो ये फर्स्ट वाला आना चाहिए, ये क्लिक करूँ तो सेकंड वाला। तो हमको क्या करना पड़ेगा, closest value of this table लेना है। ओके, तो काम करता हूँ, इंस्पेक्ट व्यू में रख लेते हैं हम लोग, जो कि कंसोल लॉग से हम लोग डेटा चेक करेंगे। I don't want that alert one, बार बार उसको ओके करना पड़ जाता है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे चलिए अभी हम लोग टाइप करते हैं, अगर दिस क्लिक हो रहा है तो क्लोजेस्ट ऑफ टी आर का जो भी वैल्यू क्लास स्टूडेंट आईडी है, तो एक काम करिए आप ये क्लास स्टूडेंट करके आईडी बना लीजिए, सो भूलिएगा मत। सो इसको बनाना है, आफ्टर बनाने के लिए you have to call this here. तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, तो डॉलर दिस, तो जब ये व्यू बटन क्लिक हो रहा है तो इसका क्लोजेस्ट ऑफ क्या लेना है, T R, T R table row लेना है। ठीक है, तो टेबल रो के क्लोजेस्ट में क्या है, स्टूडेंट आईडी हमको फेच करने हैं, तो स्टूडेंट आईडी फेच कर लीजिए। तो I am going to find that, so find that student ID, student ID class है तो make sure you are putting dot, भूलिएगा नहीं, यही मिस्टेक्स बहुत लोग करते हैं तो आउटपुट नहीं आते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम लोग वैल, वैल मतलब ये तो इनपुट बॉक्स के लिए हो गया, जैसे कि हमारा टीडी में है टेक्स्ट है तो टेक्स्ट व्यू में निकाल लेते हैं। ओके, तो इसका मतलब ये हो गया कि निकल जाएगा टेक्स्ट जो भी है स्टूडेंट आईडी में, यहाँ पर जो भी टेक्स्ट आपको डिस्प्ले हो रहा है। ओके, तो इसको एक वेरिएबल में स्टोर करते हैं वेर स्टूडेंट आईडी करके इज इक्वल टू कूल। तो यहाँ पे इसको हम लोग प्रिंट करते हैं कंसोल डॉट लॉग, यहाँ प्रिंट करते हैं। हेलो भी अलर्ट फंक्शन भी यूज़ कर सकते थे, बट, uh, बार बार रिलोड करना पड़ जाता है, क्लिक करना पड़ जाता है। ओके ओके ओके, तो वन प्रेस करता हूँ, वन आउटपुट आ गया, ग्रेट। सो सेकंड प्रेस किया, सेकंड आउटपुट, कूल। सो हमको आउटपुट मिलते जा रहे हैं बराबर से। ठीक है, two times, three times, four times, जितना आप क्लिक करेंगे उस हिसाब से आपको आउटपुट मिलते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक तो अपना फाइन चल रहा है। अभी अब इसको हम लोग डायरेक्टली मॉडल में पेस्ट करेंगे। ओके, जैसे कि आप फेच करके लाइक स्टूडेंट आईडी निकाले हैं, तो वैसे ही आप क्लास दे के अपना नेम भी निकाल सकते हैं। ओके, लेकिन ये एक एरर आएगा फ्यूचर में। जैसे कि आप यहाँ पे चार डेटा है तो खैर निकाल लिए क्लास लगा के, अभी आपको दस डेटा है, आप दिखा रहे हैं चार ही डेटा। जैसे कि यहाँ first name last name class section दिखा लिए हैं, बस इसका एड्रेस भी स्टोर कर रहे हो एंड वगैरह वगैरह, तो उसको दिखाने के लिए तो मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग को ajax कॉल करना पड़ेगा। तो गाइस चलिए उससे भी स्टार्ट कर लेते हैं। तो फर्स्ट थिंग हमको एक let's pass the ajax value, इसको क्या करते हैं, इसको कमेंट कर लेते हैं, इसको निकाल देते हैं। तो हमको ajax कॉल करना पड़ेगा, jq ajax। यहाँ पे ये ajax मेथड आ गया एंड ये टाइप इज इक्वल टू हम लोग पोस्ट रख लेते हैं, यूआरएल रखेंगे कोड डॉट पी एच पी, एक सिंपल फाइल जो हम लोग डिफ़ॉल्ट यूज़ करते हैं। और यहाँ पे जो भी डेटा है इसका हम लोग डेटा निकालेंगे, ये डेटा टाइप का ज़रूरत नहीं है, सो इग्नोर दिस। एंड यहाँ पे आपको कंडीशंस लगा लगा के चेक करने हैं। तो पहले मैं चेक कर लेता हूँ, चेकिंग व्यू बटन, ठीक है, जो कि मैं रख लेता हूँ टी आर यू ट्रू रहेगा मेरा। फिर इसको ही वापस कॉपी करके इसको बोल देता हूँ स्टूडेंट अंडरस्कोर आई डी, तो ये स्टूडेंट आईडी हो गया। यहाँ पे क्या करूँगा, ये स्टूडेंट आईडी वैल्यू को कॉल कर लेता हूँ यहाँ पे सेट। इसको सेट होने के बाद हमको कोड डॉट पी एच पी पे जा रहा है बंदा, ठीक है। अब ये डेटा हमारा स्टूडेंट आईडी इस डेटा के ज़रिए कोड डॉट पी एच पी पे जाएगा। तो यहाँ पे हमको अपना फंक्शंस कॉल करने पड़ेंगे। सो गाइस चलिए वहाँ पे चलते हैं कोड डॉट पी एच पी पे, फटाफट अपना डेटा रिट्रीव करके यहाँ पे देखते हैं क्या रिस्पॉन्स आता है। तो गाइस फर्स्ट चेकिंग करेंगे, ओके। तो चलिए code dot P H P file पे, तो यहाँ पे ओके, तो ये कुछ सेव डेटा का कोड है, सो इग्नोर दिस। हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपना coding. So if condition use करेंगे, यहाँ पे इस सेट फंक्शन यूज़ कर लेते हैं, इस set function dollar underscore post of data checking button. अगर ये सेट हुआ है, ट्रू हुआ है, तो वो चेक कर लेगा। ये सेट फंक्शन इतना स्मार्ट है कि कंडीशन एग्जीक्यूट कर लेता है। तो डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट ऑफ, यहाँ पे क्या ले रहे हैं हम लोग, स्टूडेंट आईडी ले रहे हैं। तो स्टूडेंट आईडी कहाँ गया, यहाँ पर है ये डेटा पास। तो इसको कॉपी करिए और यहाँ पे कॉल कर लीजिए, डॉलर एस अंडरस्कोर आईडी रख लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा स्टूडेंट आईडी हो गया। चलिए इसी को एको करते हैं, ठीक है, आई मीन रिस्पॉन्स में चेक करते हैं। डॉलर रिटर्न, एक चुपके आप रिटर्न हमेशा रख लीजिए, ठीक है, एक डिफ़ॉल्ट बना लेते हैं हम लोग यहाँ से, जो भी सीख रहे हैं लोग डिफ़ॉल्ट रिटर्न वाला वेरिएबल रखते हैं।
और इसमें पास कर दिया मैंने, डन। तो हमको क्या आना चाहिए रेस्पॉन्स में, यहाँ पे आना चाहिए स्टूडेंट का आईडी जो भी मैं पास करूँगा। तो रेस्पॉन्स में क्या करते हैं, इसको console dot log function pass that response. तो रेस्पॉन्स में हमें वन टू करके आना चाहिए आउटपुट, जैसे कि यहाँ पे हम लोग फेच कर रहे हैं राइट नाउ। तो गाइस सेव करिए and load the page. So once loaded, तो यही चीज़ हमको अभी यहाँ पे क्लिक करेंगे, व्यू कूल, वन आ ही रहा है, टू आ रहा है, ग्रेट। तो यहाँ से हम लोग सक्सेसफुली इसको प्रिंट कर लिए हैं। तो गाइस ऐसे ही हमको क्या करना है, जो भी आउटपुट है हमारा इसमें कोड डॉट PHP से ये स्टूडेंट आईडी के ज़रिए हमको डेटा निकाल लेना है। तो गाइस इसको कमेंट करता हूँ एंड जैसे कि यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी कोड कर चुके हुए हैं, ठीक है, ये मेथड सभी ओके, क्योंकि ये भी तो वही काम कर रहा है जो कि डेटा फेच करके यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं। तो वैसे ही वही कोड हम लोग फेच करने के बाद हमको यहाँ पे मॉडल में फेच कर लेंगे, ठीक है। तो गाइस वापस चलते हैं, तो इसी को कॉपी कर लेते हैं। ये इसलिए नहीं कॉपी हो रहा है क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी है। So let's copy this, control C, code पे चलिए, पेस्ट, लेट्स अरेंज दिस, वापस डाउन, कॉपी एंड पेस्ट, ये सेट हो गया। देखिए गाइस, सो नाउ ये आपको जो टू आई मीन ये डॉलर कनेक्शन जो है सी ओ एन एन वो ऑलरेडी यहाँ पे इंक्लूडेड है, तो इसीलिए मैं उसको छोड़ दिया था कनेक्शन का, डेटाबेस का। तो make sure you are having this connection, okay. तो यहाँ पे मेरा स्टूडेंट टेबल है, वेयर कंडीशन लगाएंगे, where ID is equal to single quotes में रखिएगा, ओके। तो इस वेरिएबल को कॉपी करते हैं एंड इसको पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे, दैट्स इट। यहाँ पे कॉपीड हो गया and now for each loop के ज़रिए इसको चेक कर लेते हैं एंड कंडीशन निकल जाता है। अगर ये डेटा नहीं है तो हमें क्या रखें हैं यहाँ पे, डॉलर रिटर्न रखें हैं, राइट। तो इसी को कॉपी करके dollar return is equal to ये फंक्शन रहेगा, आई मीन ये कमेंट रहेगा। अगर डेटा नहीं है तो इसको ये रिप्लाई हो जाएगा, सीधी बात। अगर डेटा है, echo dollar return is equal to single quote semicolon. यहाँ पे हम लोग अपना एच टी एम एल डिज़ाइन कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि एक एच फाइव वाला रख लेता हूँ मैं एंड यहाँ पे हम लोग कंकैटिनेट करके अपना डेटा फेच कर लेते हैं, डॉलर रो ऑफ आईडी।
आईडी करके यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये लिख लेना है कि नॉर्मल आईडी है, that's it, copy paste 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 paste. तो यहाँ पे आप लिख लीजिए फर्स्ट नेम, आपका जैसा भी डिज़ाइन हो वो उस प्रकार आप डिज़ाइन कर लीजिएगा। First name, last name, class, section, that's it. तो सेम थिंग यहाँ पर भी रिपीट कर लीजिए अपना जो भी नेम है आपके डेटाबेस में, नेम, क्लास, सेक्शन। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं ये कैसे आ रहा है आपका डेटाबेस से, so do not get confused. यही हमारा डेटाबेस का F name, L name, class and section है। तो वही चीज़ मैं कॉल कर रहा हूँ लूप के ज़रिए। सो गाइस अभी सेट हो चुका है, अभी इसको व्यू करना है कहाँ पर, यहाँ पे रेस्पॉन्स में, कहाँ गया, यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये सभी एच टी एम एल एट्रीब्यूट है, तो इसको एच टी एम एल एट्रीब्यूट के ज़रिए हम डिस्प्ले करते हैं कहीं पर। तो उसके लिए गाइस अभी हम लोग यहाँ पे एक फंक्शन यूज़ करेंगे, okay, dollar function open bracket and H T M L attribute call करते हैं एंड यहाँ पे रेस्पॉन्स पेस्ट कर लेंगे, ये रेस्पॉन्स वाला। कूल। सर रेस्पॉन्स पेस्ट होने के बाद इसमें हम लोग असाइन करेंगे एक आईडी या क्लास पे असाइन कर दीजिए कि जो कि student viewing, W E W V E W I N G, viewing, अरे यार क्या है, हाँ कंफ्यूज हो गया, व्यूइंग डेटा। तो इसको हमको कहीं पे पेस्ट करना पड़ेगा, तो उसमें दिखाएगा। कहाँ पेस्ट करना है आपको, पॉपअप मॉडल में करना है, राइट। तो उसके लिए आप बूटस्ट्रैप पे चले जाइए अपना मॉडल लेने के लिए। जैसे कि हम लोग स्टार्टिंग में इसका मॉडल लिए हैं, राइट, तो इसी फॉर्मेट में आपको लेना पड़ेगा, सिंपल। तो गाइस उसके लिए हम लोग यहाँ पे सर्च कर लेते हैं मॉडल, नहीं तो आप यही वाला ही कॉपी कर सकते हो, नॉट अ प्रॉब्लम। तो आई जस्ट, ये रहा अपना मॉडल, तो इसी को कॉपी कर लीजिए मॉडल एंड अपने थोड़ा ऊपर चले जाइए। यहाँ पे ये स्टूडेंट मॉडल, स्टूडेंट ऐड वाला मॉडल है, तो यहाँ पे रखेंगे हम लोग student view model, okay, paste कर दिया, यहाँ पे ख़त्म कर लिया। तो यहाँ पे ये जो मॉडल बॉडी है, इस मॉडल बॉडी में मैं क्या करूँगा, कॉल करूँगा किसको, ये फंक्शन को। अभी दिखा है, इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ।
तो ये जो क्लास है, इस क्लास को कॉल करना है हमें ये डिव टैग में। तो मैं एक डॉट लगाता हूँ डिव डेटा, ओके। तो ये रहा मेरा डिव टैग में, इसके अंदर जो भी डेटा रहेगा एच टी एम एल जो भी रिस्पॉन्स में आएगा इसके अंदर आ जाएगा, पेस्ट हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पे पहले व्यू मॉडल को हम लोग आईडी क्रिएट करते हैं। तो गाइस स्टूडेंट व्यू मॉडल, इसको कॉपी कर लीजिए। सो इसको कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पे लास्ट में जब सक्सेस पे आ रहे हैं राइट, तो इसके नीचे ही आपको पेस्ट करना पड़ेगा मॉडल को। तो मॉडल में हमको शो करना है, तो ये मॉडल फंक्शन आ रहा है यहाँ से अपने लिंक से, ये bootstrap C D N jquery min dot J S से, ठीक है। तो बूटस्ट्रैप प्रोवाइड कर रहा है ये मॉडल फंक्शन, तो डू नॉट गेट कंफ्यूज, ये सभी बूटस्ट्रैप से ही चल रहे हैं। तो make sure you are watching from first, तभी आपको समझ में आएगा क्लियर से। सेव हो गया गाइस, एंड नाउ ये मॉडल नेम हो गया, ये डेटा रिस्पॉन्स करने का हो गया जो भी था। सो सेव करिए and let's execute it. Save करते हैं, रिलोड करते हैं, व्यू करते हैं, आईडी नंबर वन वेद है जो, व्यू नहीं चला क्यों? Let's reload it, I mean check this, क्या हो रहा है, कंसोल लॉग, कुछ एरर है, चेक कर लेते हैं क्यों रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। Student ID, student ID was working fine, यहाँ तक तो सब सही चल रहा था अपना। So response, let's check the response once again. Response को चेक करते हैं पहले। हाँ, रिस्पॉन्स तो सही आ रहा है, मतलब वो एट्रीब्यूट में पेस्ट नहीं कर पा रहा है, तो यहीं पर दिक्कत है, इसी में ही। तो इसको क्या करते हैं, स्टूडेंट व्यू डेटा को मैंने वापस कॉपी किया, रिस्पॉन्स तो सही है, एच टी एम एल कोलन इसमें, ओके सॉरी गाइस, मॉडल में व्यू करना है राइट। तो मॉडल, ये जो मॉडल व्यू है, ये जो है इसका देखते हैं आईडी, ये आईडी में है, क्लास में नहीं है, इसीलिए वो लोड नहीं ले पाया। तो इसको हम लोग डॉट से हैश लगाते हैं, simple. So it was basic mistake जो सब लोग करते हैं। Okay let's view, cool. So Om ID two Om Prakash का डेटा था एंड आईडी वन वेद प्रकाश का है, तो लेटेस्ट आईडी वन वेद प्रकाश का हो गया। ये यहाँ पे लूप होते जा रहा है, इसको कमेंट कर लीजिए, नहीं तो आपका डेटा फेचिंग स्लो हो जाता है थोड़ा कभी-कभी। ओके तो गाइस हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट किए हैं how to fetch the data. Okay तो मॉडल टाइटल बदल लेता हूँ, ये मॉडल टाइटल नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे लिखना है हमें, जैसे कि Student view data, great. तो गाइस सक्सेसफुली हम लोग ये कर चुके हैं एंड इन नेक्स्ट वीडियो हम लोग सीखेंगे कि how to edit the data in popup modal. तो इसी की तरह ही हम लोग अपने पॉपअप मॉडल में भी एडिट करेंगे, जो कि एडिटिंग वाला ऑप्शन देंगे हम लोग, एंड अपडेट करेंगे तो अपडेट हो जाएगा लोड होके, ठीक है। एंड डिलीट का भी ऐसे ही होगा। So guys thank you for watching this video, please subscribe, like and share.